Hello everyone and welcome to JK Civil Services. तो पहले आपके लिए कुछ इन्फॉर्मेशन है, आप हमारे साथ हमारे telegram group में जुड़िए जहां पर आपको पीडीएफ्स और वीडियोस शेयर किए जाएंगे। आप हमारी ऐप डाउनलोड करें जहां पर आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी हमारे टेस्ट सीरीज़ और पेड बैचेस के बारे में, और इन दोनों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और, और अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है, आप इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप में से कोई ऐसा पर्सन है जो हमारे साथ पढ़ाना चाहता है, हमारी फैमिली का हिस्सा बनना चाहता है, तो they can contact the WhatsApp number written here. Okay, that's information. तो आ जाते हैं हमारे आज के लेक्चर के ऊपर, जो है lecture number 3 of number coding. अपने दो पिछले लेक्चर्स में हमने कोडिंग एंड डिकोडिंग स्टार्ट किया था। सेकेंड लेक्चर में हमने लेटर कोडिंग की थी। ये थर्ड लेक्चर है, इसमें हम नंबर कोडिंग करेंगे। ओके, सबसे पहले समझ लेते हैं नंबर कोडिंग का मीनिंग क्या होता है। नंबर कोडिंग का मीनिंग होता है कि जब भी आपको कोई कोड, जब भी आपको कोई कोड नंबर्स की फॉर्म में गिवन होगा, that is known as a number coding. ठीक है, नंबर्स कौन से, 1 2 3 4 5 6, ठीक है, ये वाले नंबर्स। जब भी आपको कोड नंबर्स की फॉर्म में गिवन होगा, that is known as a number coding, simple. ठीक है, तो आ जाते हैं हमारे, I hope इतना आपको समझ आ, समझ में आ गया होगा। तो दिखाती हूँ इसकी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, हम वो डिस्कस करने वाले आगे। देखें अब आप पहला क्वेश्चन देखिए हमारा, मेरे पास कुछ वर्ड है, उसका कोई कोड गिवन है, मेरा लिखा हुआ है सामने फ्रैंक, फ्रैंक के आगे कोड लिखा हुआ है। ठीक है, फ्रैंक, फ्रैंक लिखा है, फिर उसके आगे कोड लिखा है। आप ध्यान से ऑब्जर्व करें, मेरे फ्रैंक जो वर्ड है उसमें कितने लेटर्स हैं, 1 2 3 4 5। ठीक है, मेरे फ्रैंक जो वर्ड है इसमें 5 लेटर्स है, और जो मुझे कोड गिवन है, अगर आप ध्यान से उसे काउंट करेंगे कितने बनेंगे, वो 8 बनेंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8। ठीक है, फ्रैंक जो मुझे वर्ड गिवन है उसका कोड, उसमें कितने लेटर्स हैं, 5 हैं, लेकिन जो मुझे कोड गिवन है उसमें तो मेरे 8 लेटर्स हैं। ठीक है, तो अब मुझे क्या करना है, मैंने देखा कि ये, अ, कहीं ना कहीं ये प्लेस वैल्यू का खेल तो है ही है, क्योंकि अगर मुझे, अ, वर्ड जो मेरा गिवन है that is in alphabets, तो जो मुझे कोड गिवन है that is in letters, मतलब इसकी कहीं ना कहीं प्लेस वैल्यू का ही रोल है और कोई रोल नहीं है। मुझे इसके लिए इसकी प्लेस वैल्यू याद होनी चाहिए, जो मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में बोला था। आप इसकी प्लेस वैल्यू अगर याद नहीं कर सकते हैं तो वो आपको एटलीस्ट इतना पता होना चाहिए कि ए बी सी डी किस फॉर्म में लिखनी है। तो काउंटिंग तो आपको आती है ना, बस उसके सामने काउंटिंग लिखती, उसके सामने उसके लेटर्स लिखती है, अपोजिट वाले भी कैसे लिखने हैं, बस ये इतना रख के सामने रख के बैठा करो और वीडियो देखा करो साथ में, पेपर में भी साथ में लिख लेना, ईजी हो जाएगा। हमने देखा कि हमारा फ्रैंक के जो कितने लेटर्स हैं, 5 लेटर्स हैं वर्ड में, मेरे कोड में तो 8 बन रहे हैं। तो अब ये कैसे करना सॉल्व, ये पहला केस जो मैं आपको बता रही हूँ। अब आप देखें ऊपर लिखा मैंने, if the length of code, जो मतलब मेरे कोड में जितने लेटर्स हैं is more than, code में जितने लेटर्स हैं it is more than the words, then check the ranking of the letter in English. क्या मीनिंग हो गया, जो मेरा वर्ड है उसमें अगर पांच लेटर्स हैं लेकिन मेरे कोड में ज़्यादा लेटर बन रहे हैं, तो आप क्या करें, सबसे पहले जो आपका अप्रोच होनी चाहिए, सबसे पहले आप क्या चेक करें, जो मेरी जो लेटर्स लिखे हैं मेरे वर्ड में उनकी रैंकिंग चेक करें, फिर उनका कुछ कनेक्शन बनाएं। देखिए हमने क्या लिखा, फ्रैंक लिख दिया, <coughs> सॉरी फ्रैंक लिख दिया, इसकी मैंने सभी लेटर्स की प्लेस वैल्यू लिख दी, एफ की होगी सिक्स, आर की एटीन, ए की वन नीचे लिखी है उसके नीचे, तो एन की होगी फोर्टीन, के की होगी इलेवन। सिंपल हमें कोड गिवन था, मैं, आगे मैंने कोड लिख दिया, फ्रैंक के आगे मैंने इसको कोड लिख दिया। अब मैंने देखा कि इन दोनों का कोई रिलेशन बन रहा है, वो नंबर वैल्यू जिसकी प्लेस वैल्यू उसका कोई रिलेशन बन रहा है इसके साथ, तो सामने देखने से चेक हो गया कि सीधा सीधा उन्होंने क्या लिखा है, एफ के जो मेरा कोड है सिक्स वो सामने लिख दिया उन्होंने सिक्स, ठीक है, आर का मेरे एटीन है वो भी उठा के वहाँ पर एज it is eighteen लिख दिया है, ए का वन है वो एज it is one लिख दिया है, एन का फोर्टीन है फिर फोर्टीन लिख दिया है, के का इलेवन है वो इलेवन लिख दिया है, ठीक है। हमारा लॉजिक सिंपल था, ये सिंपल क्वेश्चन था, लॉजिक मिल गया हमें, कुछ नहीं किया, हर एक नंबर की प्लेस वैल्यू उठा के लिख दिए सामने, कुछ नहीं किया, ठीक है। इसी तरह से उसने उसने मुझे क्या बोला था कि आप मुझे किलर का कोड बताएं, तो किलर का कोड कितना बन जाएगा, सिंपल, हर एक लेटर की प्लेस वैल्यू लिखेंगे उसके सामने तो वही मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले अप्रोच अप्रोच मैंने क्या बताई, अगर आपके नंबर ऑफ जो लेटर्स हैं in the code is more than the than in the word जो हमें गिवन है वर्ड, तो आप किसके साथ जाएंगे, सबसे पहले उसकी रैंकिंग चेक करेंगे, ठीक है। I hope it is clear, ये तो सिंपल था। आ जाते हैं आगे, आगे देखें, हाँ नेक्स्ट केस क्या है, if exact similar ranking is not written. ऊपर वाले केस में क्या था, उसने मुझे एग्जैक्ट सिमिलर रैंकिंग दिखी थी ना, एफ की सिक्स है तो सिक्स ही कोड, सिक्स कोड में भी सिक्स लिखा था, आर की एटीन है तो कोड में भी एटीन लिखा था, एज it is. आगे एन की फोर्टीन होगी, के की इलेवन होगी, वो एज it is लिखी थी। अब सेकंड वाला केस देखें क्या है, if exact similar ranking is not written in coded form then check there might be some mathematical operation. अगर उसने कोई एग्जैक्ट एग्जैक्ट मुझे कोड नहीं दिया गिवन है कोडेड फॉर्म में, तो आप ये मान के चलें कि उसने कुछ ना कुछ मैथमेटिकल ऑपरेशन लगाया होगा, कुछ प्लस किया होगा, कुछ माइनस किया होगा, ठीक है। कैसे किया होगा, आ जाते हैं नीचे क्वेश्चन पर। मुझे दिया हुआ रोज़ रोज़ का आगे कोड दिया हुआ है, ठीक है। सबसे पहले हमने क्या फाइंड कर दिया कि जी जो मेरे रोज़ में तो चार लेटर हैं लेकिन कोडेड फॉर्म में तो ज़्यादा लेटर बन रहे हैं, तो ये मेरा यही वाला केस है जो हम पढ़ रहे हैं, पहला केस तो ये बन गया। तो अब चेक करते हैं कि मेरा आर रोज़ रोज़ लिखा, उन सबकी मैंने लिख दी प्लेस वैल्यू, आर की बन गई एटीन, ओ की फिफ्टीन, एस की नाइनटीन, ई की फाइव, ठीक है। अगर आप में से किसी को लगता है कि मैम थोड़ा तेज़ बोल रहे हैं, थोड़ा प्लीज़ अपना वीडियो स्लो कर लिया करो, बाकी जो मेरे साथ कंफर्टेबल है वो एज it is चला करें। रोज़ का लिख दिया मैंने कोड, आर का एटीन, ओ का फिफ्टीन, एस का नाइनटीन, ई का फाइव, ठीक है। अब मुझे कोड गिवन था, ऊपर देखें यहाँ कोड गिवन था, आगे ये कोड गिवन था, लेकिन जब मैंने देखा कि आर का तो एटीन है तो नीचे तो फिफ्टीन लिखा हुआ है, तो ये तो एज it is नहीं लिखा हुआ, ठीक है। जब मैंने आपको बताया अगर कोड एज it is नहीं लिखा तो इसका क्या मतलब है, उसमें कुछ ना कुछ मैथमेटिकल ऑपरेशन लगाया गया, अब वो ऑपरेशन क्या लगाया गया वो हम चेक कर रहे हैं। हमने रिलेट किया, आर का फिफ्टी एटीन था, नीचे फिफ्टीन है, रिलेट के वन टू वन, ठीक है, वन टू वन कोडिंग देखनी, आर को पहले फिफ्टीन के साथ रिलेट किया है, ठीक है। देखा मैंने चेक किया यहाँ पर माइनस थ्री हो रहा है, तो मतलब कुछ ना कुछ मैथमेटिकल ऑपरेशन लगा, माइनस थ्री वाला केस इन्होंने लिया हुआ है। ये तो मैंने सामने लॉजिक लिख दिया आपके सामने। ओ का चेक किया, ओ का फिफ्टीन था तो नीचे ट्वेल्व आ रहा है, यहाँ पर भी माइनस थ्री हो रहा है, ठीक है। एस का नाइनटीन है तो नीचे सिक्सटीन आ रहा है, यहाँ पर भी माइनस थ्री हो रहा है। नेक्स्ट चेक किया, ई का फाइव है, नीचे टू आ रहा है, मतलब हमें लॉजिक मिल गया। इन्होंने क्या किया, अपनी जितने भी लेटर्स हैं उनकी प्लेस वैल्यू में क्या कर दिया, माइनस थ्री वाला केस लगाया, ठीक है। I hope it is clear. तो इसी तरह से आपको वो यहाँ पर प्लस वाला केस भी दे सकता था, जैसे आर की एटीन है तो उसकी कोड में वो नाइनटीन दे देता, प्लस वन कर देता, ओ की फिफ्टीन है कोड में सिक्सटीन दे देता, ओके। इस तरह से plus one, plus two, plus three कुछ भी हो सकता था, और माइनस वाले में minus one, minus two, minus three कुछ भी हो सकता था, okay. I hope it is clear. तो हाँ, एक, एक और चीज़ सुनिए आप, ए, ऐसा भी हो सकता था जैसे अभी उसने लिखा ना, मैं one to one coding check कर रही हूँ ना, आर के साथ मैंने फर्स्ट वाले को रिलेट कर दिया, ये इसका इस, इस तरह से पैटर्न बन रहा है। प्लस माइनस वाला केस तो हर केस के साथ चले, हर पैटर्न के साथ चलेगा। यहाँ पर वो ऐसे भी कर सकता था कि अगर हम वो रिवर्स ऑर्डर में दे देता, आर का जो मेरा कोड था एटीन वो एंड में दे देता, जहाँ पर मैंने टू लिखा ना एंड पर, देखिए आप कोड में जहाँ पर मैंने टू लिखा है वो मुझे आर वाला एटीन उठा के एंड में लिख लेता, रिवर्स फॉर्म में लिख लेता, ऐसा भी हो सकता था, ठीक है। इसलिए अपने दिमाग में हमेशा रखा करें, आप सबसे पहले आपको one to one coding check करनी है, फिर आप रिवर्स के साथ जाएँ, फिर आप इसके अपोजिट लेटर जो मैंने आपको बताए थे वो उसके साथ जाएँ, प्लस माइनस वाला केस चेक करें। सारे केस इस तरीके से अपने दिमाग में एटलीस्ट रखें कि मुझे अगर ये नहीं चल रहा तो ये चल, लगा के देख लेते हैं, ये नहीं हो रहा तो कुछ, अ, क्रॉस मल्टीप्लाई वाला केस लगा लेते हैं, अगर क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं हो रहा तो मैंने आपको पीछे बहुत सारे पैटर्न बताए हैं, कोई उस पैटर्न से चेक कर लो कि, कि उन्होंने ये वाला पैटर्न तो नहीं लगाया हुआ, ठीक है। सारे पैटर्न आपके दिमाग में रखना, अगर ऐसे अप्रोच ने इस अप्रोच से नहीं बन रहा तो दूसरी अप्रोच से जाओ, you have to crack the logic anyhow. और ये, ये कैसे आएगा आपको, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे ना जब आप, तो आपको लॉजिक समझ में आने शुरू हो जाएगा कि इन्होंने कैसे निकाला है। इसके लिए प्रैक्टिस मस्ट होती है। तो आ जाते हैं नेक्स्ट, देखते हैं नेक्स्ट क्या है हमारा। I hope it is clear. अभी तक हमने क्या पढ़ा, अगर आपको जो मेरा कोडेड फॉर्म में जो लेटर्स ज़्यादा हैं, अ, वर्ड से, तो क्या करें आप उसकी रैंकिंग के साथ जाएँ, ठीक है। अगर वो एज it is लिखें तो वो रैंकिंग के साथ हो जाएंगे। तो अगर वो उनमें कुछ प्लस माइनस वाला केस है तो कुछ मैथमेटिकल ऑपरेशन लगा हुआ है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट क्या मेरा, हाँ अब ये कौन, कौन सा केस है देखें। If code letter, जितने मुझे कोड में जितने लेटर हैं they are equal to the given words then there is a unit, unit digit logic. अब क्या यहाँ पर इसका मीनिंग, अब मेरे पास एक्टर में कितने लेटर हैं, फाइव हैं। एक्टर में मेरे लेटर हैं फाइव, और मेरे कोडेड फॉर्म में कितने लेटर हैं, one two three two six two six nine, ये भी फाइव बन रहे हैं। एक्टर में भी जितने लेटर हैं उतने ही मेरे कोडेड में लेटर हैं, ठीक है। इसका मतलब इन्होंने कुछ है तो प्लेस वैल्यू वाला केस ही है, ठीक है। प्लेस वैल्यू तो ह-, हर एक में लिखनी है हमने, लिख दिया मैंने एक्टर।
एक्टर की प्लेस वैल्यू लिख दी मैंने, हर एक लेटर के ऊपर लिख दी, ए की वन, सी की थ्री, टी की ट्वेंटी, ओ की फिफ्टीन, are की एटीन, ठीक है जी, इतना लिख दिया मैंने। तो अब देखा, अब तो हमारे कोड में तो one two one three two six nine था। अब देखेंगे इसको, इन्होंने क्या किया है, हर एक हर एक जो मेरा लेटर है ना उसको यूनिट, उसका अगर जितना भी वो प्लेस वैल्यू बन रही है उनको प्लस करके सम करके एक यूनिट बना के एक यूनिट डिजिट करके उसका कोड लिखा हुआ है, ठीक है। देखिए आप, ए का हो गया वन तो एज it is one लिखा है, ठीक, एज it is one लिखा है। सी का हो गया थ्री, इसमें इन्होंने एज it is three लिख दिया क्योंकि मेरा ऑलरेडी वो यूनिट डिजिट है ना। तो टी का हो गया ट्वेंटी, दो डिजिट है तो कितना बन जाएगा टू प्लस जीरो, कितना हो गया टू, ठीक है, वही लिखा हुआ मुझे कोड पर। ओ का कितना हो गया नेक्स्ट, सॉरी ओ का कितना हो गया फिफ्टीन, तो कितना हो जाएगा वन प्लस फाइव, लेटर को प्लस उसकी जो प्लेस वैल्यू को प्लस कर रहे हैं उनके डिजिट को, ठीक है, कितना हो गया one plus five that is equal to six. R का कितना है नेक्स्ट एटीन, तो कितना हो जाएगा one plus eight that is equal to nine. Okay, simple इन्होंने क्या किया है, इनकी प्लेस वैल्यू के जितने भी मेरे प्लेस वैल्यू आ रही है ना तो उनको प्लस करके एक यूनिट डिजिट में लिखा है, सिंपल है। ओके, अब इस तरीके से ये यहाँ पर भी ऐसे भी कर सकता था, जब इन्होंने प्लस कर दिया सारे एज के तो मेरे पास कोड आ गया ना नीचे one three two six nine. अब इसको कुछ पैटर्न लगा सकता था, वो क्रॉस मल्टीप्लाई करवा लेता। एक ए वाला कोड मैंने तो वन टू वन लिखा, ए को मैंने वन के साथ पहली बार में रिप्लेस कर दिया, सी को मैंने सेकंड के साथ रिप्लेस किया है, वो यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई वाला केस भी लगा सकता था, ठीक है, सॉरी पैटर्न लगा सकता था। Okay, I hope it is clear. इसको रिवर्स फॉर्म में भी लिख सकता था, ठीक है, मैंने बहुत बार बोल दिया, I hope it is clear to everyone. अब नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट मेरे पास क्या गिवन है, टैक्स लिखा हुआ एक वर्ड, उसका कुछ कोड दिया है, लायर का मुझे कोड दिया है, अब मुझे बताना है कि मेरा मीन का कोड क्या है। ओके, चलो देखते हैं। हमने लिख दिया टैक्स की, मैंने प्लेस वैल्यू लिख दी हर एक लेटर की, टी ए जी एस जो हमें क्वेश्चन में गिवन थी। ओके, टी की प्लेस वैल्यू होगी ट्वेंटी, ए की वन, जी की सेवन, एस की नाइनटीन। ओके, तो अब हमने देखा कि वो तो ऊपर टैक्स की कितनी है, कोड क्या है सिक्सटी वन, तो सिक्सटी वन तो कुछ ट्वेंटी है, इसकी वन है, सेवन है, फिर नाइनटीन, तो कुछ प्लस वाला होगा ना, तो मल्टीप्लाई वाला तो होगा नहीं, मल्टीप्लाई वाला तो बहुत बड़ी टर्म बन जाएगी, मल्टीप्लाई के साथ हम जाएंगे नहीं, माइनस भी हो नहीं सकता यहाँ पर, प्लस वाला ही केस होगा, तो इतना सेंस होना चाहिए। तो हमने देख लिया चलो प्लस वाला केस है, हमने प्लस कर दिया twenty plus one plus seven plus nineteen, लेकिन ये तो फोर्टी सेवन आ रहा है, तो भाई इन्होंने किया क्या है, ऐसे तो हमारा आंसर आ ही नहीं रहा, हमने प्लेस वैल्यू प्लस कर दिया, आंसर नहीं आ रहा। तब इस केस में क्या होगा, यहाँ देखिए एक चीज़ है, मैंने आपको बताया था ए बी सी डी जो फॉरवर्ड सीरीज़ होती है, जो हमारी ए बी सी डी एक फॉरवर्ड में होती है, one two three four five six seven eight as it is, मतलब ए मेरा वन प्लेस में, जेड पे हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, ये मैंने उस दिन भी बताई थी, ठीक है। एक होती है हमारी reverse A B C D, reverse face value.
एक होती है A B C D forward A B C D होती है, एक होती है उल्टी ए बी सी डी लिखनी है हमने, ठीक है। क्या किया मैंने यहाँ पर लिखा ना मैंने रिवर्स फेस वैल्यू कैसे लिख दी, वन टू ट्वेंटी सिक्स मैंने पूरी लिख दी, इंग लेटर्स लिख दिए। फिर उसके बाद मैंने क्या किया, ए बी सी डी को उल्टा लिखा है, उल्टा स्टार्ट किया है। ट्वेंटी सिक्स पे ए लिखा है, ट्वेंटी फाइव पे बी लिखा है, ट्वेंटी फोर पे सी लिखा है, फिर एज इट इज़ करते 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 नीचे से उल्टा लिखा है, लिख के तो मेरे वन पे क्या आ गया, जेड आ गया, ठीक है। इस क्या समझाना चाहती हूँ मैं आपको, एक हमारे पास A B C D, A B C D होती है फॉरवर्ड ए बी सी डी जो हम अभी तक पढ़ते आए हैं छोटी क्लासेस में से। एक हम लिखेंगे इस जो हमारे इस टॉपिक के लिए, एक हम इसकी फॉरवर्ड वैल्यू भी याद रखनी पड़ती है हमें, सॉरी फॉरवर्ड और एक बैकवर्ड वाली, रिवर्स वाली भी, ठीक है। रिवर्स वाली कैसे लिखेंगे, उल्टा A B C D start करेंगे, ट्वेंटी सिक्स से ए बी सी डी वहाँ से स्टार्ट होगी, अप टू आएगी जेड, जेड की प्लेस वैल्यू कितनी बन जाएगी वन, उल्टी ए बी सी डी लिखनी है, ठीक है। आई होप आपको ये दिख रहा होगा, समझ आ रहा होगा। फॉरवर्ड, फॉरवर्ड वाले सामने से लिखनी है, जैसे हम लिखते हैं A B C D, backward वाली कैसे लिखनी है, उल्टी स्टार्ट करनी है, सिंपल। तो इन्होंने यही वाला कंसेप्ट इस केस में यूज़ किया हुआ है, ठीक है। कभी कभी ऐसे क्वेश्चन आ जाता है, तभी मैंने सोचा कि आपको ये भी करवा दिया जाए, उल्टा वाला रिवर्स वाला, बस वही करवा रहे हैं, मुझे इसको एडजस्ट करने दें बस, ठीक है। अब देखिए हमने देखा कि टैक्स की जो मेरी जो इसकी सही प्लेस वैल्यू बन रही थी फॉरवर्ड वाली, वो तो यूज़ हुई नहीं है यहाँ पर, तो कहीं इसकी एक बार चेक कर लेते हैं कि इसकी रिवर्स वाली फेस वैल्यू तो नहीं यूज़ की उन्होंने, तो वो वाला केस ही बन रहा है यहाँ पर। हमने देखा टैक्स की रिवर्स, रिवर्स में क्या प्लेस, फेस वैल्यू है, टी की बन जाएगी सेवन, देखें आप यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है, हाँ ठीक है। आप अगर आपको किसी को क्लियर नहीं दिख रहा तो मैं पीडीएफ भी शेयर करूँगी, आप वहाँ पर आराम से देख लेना, देख लें आराम से। टी का क्या प्लेस वैल्यू है, रिवर्स वाली, रिवर्स वाली जो फेस वैल्यू है ना, यहाँ पर मैंने लिखा भी है रिवर्स फेस वैल्यू। टी की कितनी वैल्यू बन रही है सेवन, मैंने वही लिख दी उठाकर टी पे सेवन। ए की कितनी बन रही है ट्वेंटी सिक्स, लिख दी ट्वेंटी सिक्स। जी की कितनी बन रही है रिवर्स वाले में चेक करें, जी की कहाँ हमारा जी नीचे से, नीचे से नीचे है ना मेरा एफ, एफ के बाद ऊपर देखें जी है, जी की बन रही है ट्वेंटी, एस की कितनी बन रही है रिवर्स में एट, ठीक है। हमने क्या किया, वहाँ से जो मैंने अभी टेबल दिखाया आपको, वहाँ से हमने इनकी रिवर्स वैल्यू उठा दी। रिवर्स वैल्यू उठा के इनको अब क्या करने वाला हूँ, कुछ एडिशन था हमें दिख रहा था ऊपर, एडिशन कर दिया, एडिशन करके हमें मिल गया हमें सिक्सटी वन। तो हमें पता लग गया कि इन्होंने क्या किया है, टैक्स में क्या लॉजिक लगाया है, इसकी प्लेस वैल्यू फॉरवर्ड वाली नहीं लिखी है, इन्होंने इसकी बैकवर्ड वाली फेस वैल्यू का यूज़ किया है, ठीक है। तो मेरा यही मोटो था कि आपको ये कंसेप्ट समझाना कि एक बार कभी अगर आप फॉरवर्ड वाले के साथ आंसर नहीं आ रहा है इसकी प्लेस वैल्यू के साथ, एक बार रिवर्स वाली फेस वैल्यू के साथ भी जाएँ आप, कि कभी कभी ऐसे क्वेश्चंस भी आ जाते हैं, ट्विस्टेड होते हैं ये वाले, ओके। हर एक में यूज़ नहीं होते हैं, कोई एक आधा क्वेश्चन होता है। तो अब नेक्स्ट देख लें, नेक्स्ट क्या लायर, लायर का भी हम फाइंड कर लेते हैं। लायर का हमें कोड गिवन था ऊपर कितना था सिक्सटी फोर, तो इसकी भी हमने चेक की, जब अभी लिखा नहीं है, जब मैंने हमने चेक की तो ये भी फॉरवर्ड वाले केस से नहीं आ रहा था आंसर, तो हमने इसकी बैकवर्ड वाली वैल्यू लिख दी। एल की बन जाएगी फिफ्टीन, उप टेबल से देख लेना आप, ठीक है, दिखा देती हूँ चलो आपको मैं एक बार। एल की बन जाएगी मेरी फिफ्टीन, देखें आप यहाँ पर एल की फिफ्टीन बन गई, आई की कितनी बनी, आई की बन जाएगी, आई कहाँ है हमारा, हाँ आई, आई की बन गई एटीन, एल की फिफ्टीन, आई की एटीन, उसके बाद क्या है ई, ई, ई का, ई की बन गई ट्वेंटी टू ऊपर, सबसे ऊपर टॉप पे ई की बन गई ट्वेंटी टू, उसके बाद क्या है आर, तो आर की बन गई नाइन यहाँ से, ठीक है, आर की बन गई नाइन, हमने वही उठा के उनकी वैल्यू लिख दी यहाँ पर, उनका एडिशन किया, कितना बन गया सिक्सटी फोर। ओके, इसी तरह से मुझे मीन की पूछी थी, मीन की कैसे निकल जाएगी, वही हम उसकी रिवर्स वाली प्लेस वैल्यू डालेंगे तो यहाँ पर उनका सम कर देंगे, मेरे पास आंसर आ जाएगा। Okay, I hope it is clear to everyone. Okay, तो आ जाते हैं नेक्स्ट पर। ये मुझे एक रिवर्स वाला केस समझाना था आपको, तो मैंने समझा दिया। आ जाए नेक्स्ट, देखें आप क्या है, इफ कोड, अब मुझे फ्रैंक का कोड गिवन है फिफ्टी, फ्रैंक का कोड गिवन है मुझे फिफ्टी, आप मुझे बताएं मेरा कौन सा लॉजिक लगा है। मैंने आगे क्या लिखा है, if code become less then there is some mathematical operation. ठीक है, अभी तक हम क्या पढ़ रहे हैं, आप पढ़ता पढ़ हमने पहला केस कौन सा पढ़ा था कि अगर आपका जो कोड के जो लेटर है वो ज़्यादा बन रहे हैं, आ, उसकी number of letters in the word, तो आप किसके साथ जाएँ, उसकी रैंकिंग के साथ जाएँ, मतलब उसकी रैंकिंग एज इट इज़ लिखी होगी, कुछ प्लस माइनस वाला केस भी हो सकता है, सेकंड वाला हमने जो पढ़ा था। फिर उसके हमने उसके बाद हमने थर्ड कौन सा पढ़ा, अगर वो same number of letter as it is code की तरह, तो क्या हो सक क्या होगा कंसेप्ट आपका यूनिट डिजिट वाला, उनकी जो, जो प्लेस वैल्यू आएगी आएगी ना उसको प्लस एडिशन हुआ होगा। फिर हमने एक रिवर्स वाला भी पीछे पढ़ा। उसके बाद ये वाला कौन सा केस है, अगर आपको अगर आपको कोड बिल्कुल ही छोटे फॉर्म में गिवन है, जैसे फिफ्टी है, कुछ और छोटा वन फिफ्टी होता, कुछ ऐसे होता, तो हमें सीधा पता लग रहा है कि इनकी प्लेस वैल्यू का कुछ एडिशन हुआ है, या फिर जैसे हमने पीछे वाला केस भी पढ़ा था, अभी एडिशन होगा, मल्टीप्लिकेशन हो सकता है, कुछ डिवाइड वाला केस हो सकता है, तो बस वही वाला ये केस है जो हम समझाने वाले हैं। आप फ्रैंक लिख दिया हमने वर्ड, फ्रैंक में क्या है हमारे पास, इन सब की मैंने लिख दी प्लेस वैल्यू, एफ की होगी सिक्स, आर की एटीन, ए की वन, एन की फोर्टीन, के की इलेवन। ठीक है, अब इस केस में आप वो रिवर्स वाली वैल्यू नहीं लगा के देखना, वो रिवर्स वाला सिर्फ वही रिवर्स वाला क्वेश्चन मैंने पीछे ही करवाया है, ठीक है, वो उसी क्वेश्चन के लिए था सिर्फ, वो उसी तरीके से सॉल्व हो रहा था, तभी हमने उसमें रिवर्स वाली वैल्यू यूज़ की थी। अब वो अपने दिमाग से निकाल देना आप, बस इस क्वेश्चन पे फोकस करो, इसमें हमने फॉरवर्ड वाली वैल्यू ही याद रखनी है। ओके क्लियर, तो हमने क्या कर दिया, सिंपल इनको प्लस करवा दिया, ये फॉरवर्ड वाला केस है, इसको प्लस करवा दिया, देखा सीधा फिफ्टी आ रहा है, तो हमें कुछ करवाने की ज़रूरत ही नहीं है, हमें सीधा आंसर मिल रहा है, मतलब इसका हमने लॉजिक क्रैक कर दिया। इन्होंने सिंपल क्या किया, इनकी प्लेस वैल्यू का एडिशन किया। ओके, अब नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट क्या मेरे पास एक कोड गिवन है, फरान, एफ आर ए एन, इसका कोड गिवन है रेशो की फॉर्म में। ठीक है, एक कोड मुझे फरान एक वर्ड है, उसका मुझे कोड गिवन है in the form of ratio one upon three. ठीक है, अब मुझे बोल रहा है कि मुझे किलर का कोड बताएं आप, तो आप या, याद रखें कि जब भी आपको कोई क्वेश्चन कोड आपका जब रेशो की फॉर्म में गिवन होगा तो हंड्रेड परसेंट चांसेस होते हैं कि वो आपका वॉवल्स और कॉन्सोनेंट वाला केस है, ठीक है। वो तो क्या होगा, अगर आपको आपका जो कोड है वो रेशो की फॉर्म में गिवन होगा, there are hundred percent chances कि वो जो कोड होगा that will be in the form of vowels and consonants. Consonants ऊपर से ऊपर भी हो सकते हैं, वॉवल नीचे भी हो सकते हैं और वाइस वर्सा, वॉवल ऊपर हो नीचे कॉन्सोनेंट हो, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। मैंने साइड पर लिखा भी है। If code is in the ratio, in this ratio, ये रेशो की फॉर्म में होगा, then go with the vowels upon consonant और, और वाइस वर्सा, कॉन्सोनेंट ऊपर रख दें, वॉवल्स नीचे रख दें, कुछ भी कर लें, ठीक है। मतलब ये वाला कंसेप्ट है हमारा यहाँ पर। चलो भाई ठीक है, हमें समझ आ गया, हम देख लेते हैं कैसे किया इन्होंने। फरहान, तो इन्होंने क्या किया, फरहान वर्ड है जो हमारा, फरहान ये जो वर्ड है इसमें इन्होंने कोड दिया वन इस टू थ्री। तो हमने देखा, चेक किया कि इसमें कितने वॉवल्स हैं, फरहान जो वर्ड है इसमें कितने वॉवल्स आ रहे हैं, एक ही वॉवल आ रहा है जो मैंने मार्क किया नीचे ए, ठीक है। तो इन्होंने एक वॉवल आ रहा है, कोड में लिख दिया ऊपर, मतलब एक वॉवल आ रहा है, वन ऊपर लिख दिया, और नीचे के लिखा है थ्री, थ्री, थ्री मेरा कैसे आया, नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट्स, ठीक है, number upon number of vowels upon number of consonants. Number of vowels कितने हैं मेरे, वन, एक ही, एक ही है ना, ए ही है, ऊपर लिख दिया वन, तो कॉन्सोनेंट्स कितने हैं, एफ आर और एन है, एक दो तीन, कितने बन गए तीन, नीचे लिख दिया मैंने तीन, सिंपल। इसी तरह से अब हमें बताना कि मेरे किलर का कोड क्या होगा। तो किलर पे देखें तो नंबर ऑफ वॉवल्स कितने किलर में, एक है हमारा आई, एक है ई, तो कितने बन गए दो, ऊपर लिख दिया मैंने टू, तो नीचे मेरे कॉन्सोनेंट्स कितने बचे, के एक मेरा कॉन्सोनेंट है, एक एल है, एल दो बार ही है, तो तीन हो गए, तो चौथा कॉन्सोनेंट कौन सा है, आर है, ठीक है, कितने बन गए कॉन्सोनेंट्स मेरे फोर, तो मेरा क्या कोड आ गया two upon four. Okay, I hope it is clear. अब नेक्स्ट देखिए, अब ये भी जो मुझे क्वेश्चन है, ये भी, ये जो मुझे गिवन है, इसमें भी मुझे कोड जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन बता रही हूँ, इसमें मुझे कोड क्या गिवन है, फ्रैक्शन की फॉर्म में गिवन है। फ्रूट का कोड दिया थर्टी अपॉन फोर्टी फोर। तो अगर मैं इसको बोलूँ कि ये number of consonants upon number of vowels और number of vowels upon number of consonants वाला केस है, तो ये तो थर्टी तो हमें वर्ड में लेटर है ही नहीं इतने, तो ये वो वाला केस नहीं है, मतलब वॉवल्स और कॉन्सोनेंट वाला केस ही है, लेकिन कुछ मैथमेटिकल ऑपरेशन लगा हुआ है, ठीक है। बस इतना याद रखें, जब भी रेशो वाला केस होगा वॉवल्स और कॉन्सोनेंट वाला कंसेप्ट ही लगेगा, लेकिन अगर कुछ बड़ी सी वैल्यू दिख रही है तो कुछ मैथमेटिकल ऑपरेशन लगाया उन्होंने, ओके, तो हम उसके साथ जाएंगे। हमने लिख दिया फ्रूट, लिख दिया वर्ड, इन सबकी प्लेस वैल्यू लिख दी, एफ की सिक्स, आर की एटीन, you की ट्वेंटी वन, वन की नाइन, वन नहीं है सॉरी आई, आई की नाइन, टी की ट्वेंटी, ओके। तो हमने इनकी प्लेस वैल्यू लिख दी। बस अब क्या करना है, वॉवल्स और कॉन्सोनेंट वाला कंसेप्ट लगाना है। ऊपर देखा हमने थर्टी है, तो हमने चलो देखा इसमें कितने हमारे जो फ्रूट वर्ड है इसमें कितने वॉवल्स हैं, दो ही वॉवल्स हैं, यू और आई, ठीक है। वॉवल्स आपको मैंने कल बताए थे ए ई आई ओ यू।
सॉरी, ठीक है, दो ही वॉवल्स हैं इसमें, यू और आई। तो यू और आई की प्लेस वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी वन और नाइन। चलो हमने कहा इसके प्लस करके देख लेते हैं, कुछ आंसर तो नहीं आ रहा हमारा। प्लस किया हमने, ट्वेंटी वन प्लस नाइन कितना बन गया, थर्टी। तो हमें मिल रहा है, ऊपर मिल रहा है हमें थर्टी, ठीक है। तो मतलब ये यही वाला लॉजिक लग रहा है, ठीक है। यहाँ पर आपको माइनस भी दे सकता था, कुछ मल्टीप्लाई वाला भी दे सकता था, लेकिन उन्होंने इसने सिंपल प्लस दिए तो हमने सिंपल प्लस कर दिया, ट्वेंटी वन प्लस नाइन कर दिया, बन गया थर्टी, ओके। तो अब मैंने बोला था ऊपर वॉवल मिल, मिल गए, नीचे कॉन्सोनेंट्स देख लेते हैं। कॉन्सोनेंट्स क्या है मेरे पास, एफ आर और टी, उनका प्लेस वैल्यू का सम करवा दिया, कितना हो गया, six plus eighteen plus twenty, कितना बन गया, फोर्टी फोर, ठीक है। मेरा आंसर आ गया थर्टी अपॉन फोर्टी फोर। इससे हमने क्या लॉजिक क्रैक किया है, इन्होंने क्या किया है, ऊपर क्या किया है, प्लेस वैल्यू का सम किया है, किसका, वॉवल्स का, नीचे क्या किया है, प्लेस वैल्यू का सम किया ऑफ कॉन्सोनेंट्स, ओके। बस इतना याद रखें, जब फ्रैक्शन वाला केस होगा आपको वॉवल्स और कॉन्सोनेंट्स के साथ जाना है, सिंपल, ओके। आ जाए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है मेरे पास, डैम का मुझे कुछ कोड गिवन है, पैन का भी गिवन है। अब मुझे बताना है कि मेरे कैन का कोड क्या होगा। क्या किया मैंने, डैम की मैंने प्लेस वैल्यू लिख दी, हर एक लेटर की प्लेस वैल्यू लिख दी, डी की फोर, ए की वन, एम की थर्टीन। अब मेरे फिफ्टी टू कोड था। अब मैंने देखा, सबसे पहले ये तो मैंने लिखा आंसर, आप ऐसे देखें, अप्रोच देखें मेरी, मैंने किया four plus one plus thirteen, क्या वो मेरा फिफ्टी टू के इक्वल बन रहा है, नहीं बन रहा, सामने दिख रहा नहीं बन रहा, माइनस वाला केस भी यहाँ पर कुछ नहीं हो सकता, तो सीधा मल्टीप्लाई वाला केस ही होगा, क्योंकि वो बड़ी फिफ्टी टू बड़ी टर्म है। तो हमने करवा के देख दिया multiply, one into one one multiply by thirteen multiply by four, क्या वो मेरे फिफ्टी टू के इक्वल बन रहा है, हाँ जी बन रहा है। तो मुझे मेरा अपना लॉजिक मिल गया। इन्होंने सिंपल क्या किया है, हर एक लेटर की प्लेस वैल्यू उठा के उसको मल्टीप्लाई करवा के कोड में लिख दिया है, ओके। बस इतना ही किया इन्होंने, तो हमने भी कर दिया। इसी तरह हमने नेक्स्ट का पैन वाला उठाया, पैन की सब, सभी लेटर्स की मैंने प्लेस वैल्यू लिख दी, that is equal to two twenty four. तो कितनी प्लेस वैल्यू लिख दी, पी की सिक्सटीन, ए की वन, एन की फोर्टीन, तो बस इनको मल्टीप्लाई करवा दिया, मेरे पास आंसर आ गया टू ट्वेंटी फोर। तो इसी तरह इसी तरीके से मुझे क्या निकालना था, कैन की निकालनी थी, तो कैन की हम निकाल लेते हैं जी। सी का हो गया थ्री, प्लेस वैल्यू लिखी, सी की होगी थ्री, ए की वन, एन की फोर्टीन, ठीक है, प्लेस वैल्यू लिख दी हमने। अब क्या करना है, इनको मल्टीप्लाई करवाना तीनों को, three into one into four, sorry three into one into fourteen, ठीक है। आप देखें यहाँ पर मैंने वन से मल्टीप्लाई नहीं लिखा, क्यों, क्योंकि वन से मल्टीप्लाई तो एज it is होता है ना नंबर, तभी मैंने नहीं लिखा होगा। Three into fourteen into one मतलब वही नंबर आएगा, that is equal to forty two, okay. I hope it is clear. तब देखते हैं नेक्स्ट, आपको बता रही हूँ कि मतलब ये ये लॉजिक हो सकते हैं, सॉरी लॉजिक समझा रही हूँ आपको। आप देखिए नेक्स्ट क्या है, मेरे पास एक कोड गिवन है, रोज़ का कोड गिवन है एट, मैन का कोड गिवन है सिक्स, ठीक है। अगर आपको कभी भी कोड सिर्फ एक सिंगल डिजिट की फॉर्म में गिवन होता है तो आप, आप इस तरीके से जाएं, इस लॉजिक के साथ जाएं कि क्या पता आपका कुछ नंबर ऑफ लेटर का कॉन्सेप्ट तो नहीं है, ठीक है। अगर उसने मुझे सिंपल दिया होता कि मैन का कोड मेरा, सॉरी रोज़ का कोड मेरा फोर है, मैन का थ्री है, तो वो सामने हमने पता चल रहा है कि मेरे रोज़ में लेटर चार हैं, तो उसने मुझे चार कोड दे दिया, ठीक है। मैन का कोड मेरे, मैन में लेटर मेरे तीन है, उसने मुझे तीन कोड दे दिया, तो कुछ लेटर वाला कंसेप्ट है, ठीक है। आप एक बार नंबर ऑफ लेटर्स के साथ भी जाएँ, ठीक है।
तो देखा हमने रोज़ में हमने इसमें कोड दिया है एट दिया है, मैन में हमें उसने सिक्स दिया है। तो देख लेते हैं जो मैंने अभी आपको समझाया कि आप एक बार लेटर वाले कंसेप्ट से जाएँ तो क्या वो यहाँ पर यूज़ हो रहा है। तो हमने क्या ऑब्जर्व किया कि जो मेरा रोज़ था, रोज़ में कितने लेटर्स हैं, फोर मैंने लिख दिए फोर, लेकिन मुझे ऊपर कोड में क्या गिवन था, एट गिवन था। तो अगर मैं इसको टू से मल्टीप्लाई करवाऊँ तो कुछ बन रहा है क्या, बन रहा है, एट बन रहा है। फिर नेक्स्ट भी चेक कर लिया, मैन, मैन को चेक किया, मैन का मेरे कितने को क्या कोड है, मैन में कितने लेटर्स हैं, थ्री लेटर्स है ना, तो मैंने मल्टीप्लाई करवा दिया टू से तो मेरा बन गया सिक्स। तो भाई हमने अपना लॉजिक क्रैक कर लिया। इन्होंने क्या किया, नंबर ऑफ लेटर्स से मल्टीप्लाई बाय टू करवा दिया। ओके, एक चीज़ का ध्यान रखा करें, जैसे मैंने अभी ये नंबर ऑफ लेटर्स के केस से ये लॉजिक तो क्रैक कर लिया, अगर आपको ये दो वर्ड गिवन हो ना, जैसे रोज़ भी गिवन है, मैन भी गिवन है, अगर आपका एक लॉजिक पहले वाले वर्ड में सेट बैठ रहा है, वो दूसरे वाले में भी अगर सेट बैठ रहा है, अगर वो दोनों दोनों में मेरा लॉजिक सेम सेट बैठ रहा है, तभी वो मेरा लॉजिक एक बनेगा, ठीक है। तभी जो मुझे उसने क्वेश्चन में पूछा होगा मुझे उसी लॉजिक के साथ जाना है। कभी कभी क्या हो जाता है, अगर आपका पहला वाला वर्ड में कुछ लॉजिक बन रहा है ना, वो सेकंड वाले में नहीं बनता, तब तब वो आपका एक, आप नहीं बोल सकते कि इसमें यही लॉजिक लगा है। एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, आप किसी और के वे के साथ चले जाएँ, ठीक है, तो हमें नहीं पता लग सकता। तभी आपको क्या करना है, एक ऐसा लॉजिक फाइंड करना है जो दोनों में सेटिस्फाई करे, जो दोनों वर्ड्स हमें गिवन है ना उसको सेटिस्फाई करे। अगर वो उन दोनों में सेटिस्फाई कर रहा है तो इसका हंड्रेड तो हम हम श्योर हो जाएंगे कि हमारे क्वेश्चन में उसने वही वाला लॉजिक लगाया है, तो हम उसी लॉजिक के साथ अपना आंसर निकालेंगे, ठीक है। नेवर गो विद, अगर आपको पहले टाइम पे एक देखते ही स्ट्राइक कर रहा है ये वाला पहला पहला वाला हो रहा है, नहीं दूसरा वाला भी एक बार चेक कर लें, ठीक है। फिर आप जब श्योर हो जाएं कि दोनों में वो लॉजिक लग रहा है तो फिर उसी के साथ चलें, फिर आपको वही होगा। अब नेक्स्ट देख लें, नेक्स्ट क्या लिखा मैंने, लोकल। लोकल एक वर्ड है, उसका लॉजिक हम सॉरी उसका कोड लिखा हमें हमारे पास आगे ट्वेंटी फाइव। रीजनिंग एक वर्ड है, उसका आगे कोड लिखा है एटी वन। अब हमें फाइंड करना चाहिए इसका आंसर आया कैसे। हमने देखा कि लोकल में जो मेरे लेटर्स हैं, number of letter that are five. सबसे पहले सॉरी सबसे पहले हमने क्या चेक किया, आगे जो कोड गिवन है ट्वेंटी फाइव है और एटी वन है, तो ये किसी ना किसी नंबर का स्क्योर है, दिख रहा है हमें सामने, ठीक है, ये किसी नंबर का स्क्योर है, तो ठीक है। तो हमने क्या किया, लोकल में जो वर्ड था इसमें हमने चेक किया कितने लेटर्स हैं इसके, हमारे लेटर्स कितने बन रहे हैं, पाँच बन रहे हैं। तो लॉजिक लगाया हमने कि हम एक बार चेक कर लेते हैं कि इसके लेंथ के जो नंबर ऑफ लेटर्स आ रहे हैं कि कहीं उसका स्क्योर तो नहीं है। चेक कर लिया हमने, फाइव का स्क्योर मतलब लेटर्स कितने आ रहे थे, फाइव आ रहे थे, फाइव का स्क्योर किया कितना बन गया, ट्वेंटी फाइव। हाँ जी मिल रहा है, तो मिल गया हमें, ठीक है। रीजनिंग में कितने वर्ड्स हैं, कितने लेटर्स हैं, नाइन है, तो नाइन का अगर स्क्वायर करें कितना बन जाएगा, एट्टी वन, ठीक है। मल्टीप्लाई वाला केस भी दे सकता था जैसे ऊपर किया हमने, इसने यहाँ पर स्क्वायर वाला केस दिया है, तो ये भी आपको मैंने बता दिया। I hope it is clear. अभी तक मैं आपको यही समझा रही हूँ कि मतलब ये ये लॉजिक हो सकता है।
बस यही बता रही थी मैं अभी। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, डिज़ाइन। डिज़ाइन एक वर्ड दिया है मुझे, उसका आगे कोड दिया है टू। रिव्यू एक वर्ड दिया है, उसका आगे कोड दिया है थ्री। अब मुझे बताना कि मेरा लॉजिक क्या लगा इसमें, क्या इन्होंने लगा के टू और थ्री कर दिया। अगर मैं इसको अभी जैसे मैंने पढ़ाया कि आप अगर आपको एक सिंगल फॉर्म में गिवन है कोड तो आप इसकी लेंथ चेक कर लें, तो लेंथ तो डिज़ाइन की one two three four five six, six letters बन रहे हैं, तो यहाँ पर नीचे भी सिक्स बन रहे हैं। अब एक चीज़ सुने, जैसे मेरे डिज़ाइन एक वर्ड है ना, उसमें कितने लेटर्स हैं ऊपर सिक्स बन रहे हैं। अगर मैं बोलूँ कि अगर उसने कोई मैथमेटिकल ऑपरेशन लगा भी दिया है, नंबर ऑफ लेटर सिक्स बन रहे हैं, सिक्स डिवाइड बाय मैं थ्री करवा दूँ, let us suppose मैंने सिक्स डिवाइड बाय थ्री करवा दिया तो मेरे ऊपर टू आंसर आ रहा है, ठीक है, टू आंसर आ रहा है, तो ये तो मेरा लॉजिक एक बन रहा है अगर मैं सोचूं ऐसे तो चलो ठीक है। रिव्यू, रिव्यू मैंने वर्ड देखा उसमें कितने बन रहे हैं लेटर्स, उसमें भी सिक्स बन रहे हैं। अगर मैं इसको भी थ्री से डिवाइड करवाऊँ तो ये मेरा टू बनेगा, लेकिन इन्होंने तो थ्री दिया आगे, तो ये कैसे आ गया, ये तो हमारा लेंथ वाला लॉजिक यहाँ पर फेल हो रहा है। ओके, समझ आ रही होगी आपको, यहाँ पर तो मेरा लेंथ वाला लॉजिक फेल हो रहा है तो मैं तो ये ऐसे नहीं लगा सकती, तो यहाँ पर कुछ और इन्होंने लगाया होगा, क्या लगाया वो समझेंगे हम। तो हमारे वो पीछे वाले लॉजिक वगैरह सारे फेल हो गए। तो हमने क्या देखा, ध्यान से देखा कि इन्होंने यहाँ पर नंबर ऑफ वॉवल्स का कुछ कॉन्सेप्ट यूज़ किया हुआ है। मैंने नीचे लिखा भी है, नंबर ऑफ वॉवल्स लिखे हैं, ठीक है। क्या किया इन्होंने, डिज़ाइन एक वर्ड है उसमें इन्होंने चेक किया कि मेरे नंबर ऑफ वॉवल्स कितने हैं, बस आगे वही लिख दिया हुआ है। डिज़ाइन एक वर्ड है उसमें मेरे नंबर ऑफ वॉवल्स हैं ई और आई, मेरे दो लेटर हैं जो एक वॉवल कहलाते हैं, तो मैंने लिख दिया that is equal to two. मतलब इन्होंने क्या चेक किया, नंबर ऑफ वॉवल्स, सिंपल, ठीक है। रिव्यू में क्या है, रिव्यू में तो मेरे तीन वॉवल्स हैं, ई दो बार ही आ रहा है, आई एक और बार आ रहा है, दो बार ई आ रहा है, एक बार आई आ रहा है, तो कितने बन गए वॉवल्स, नंबर ऑफ वॉवल्स कितने बन गए, थ्री। ओके, इसी क्वेश्चन में आपको वो कॉन्सोनेंट की तरह भी दे सकता था कि वो नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट्स के इक्वल इसका कोड बना देता। थ्री फर्स्ट डिज़ाइन में मेरे टू वॉवल्स है ना, तो ये क्या करता, हाँ डिज़ाइन में मेरे क्या है टू वॉवल्स हैं, तो ये नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट्स के इक्वल अगर मेरा कोड बना देता एक दो तीन चार, अगर मुझे कोड चार दे देता तो हम किसके साथ जाते, नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट्स को प्लस कर लेते, ठीक है। इस तरह वॉवल्स है तो कॉन्सोनेंट्स वाला भी पूछ सकता है। I hope it is clear. हाँ, अब मुझे उसने क्या बोला था, एनिमेशन को कोड बताएं, ऊपर लिखा नहीं है मैंने, लेकिन उसने मुझे पूछा था अगर इन दोनों की लॉजिक क्रैक करने के बाद आप मुझे एनिमेशन वाला कोड बताएं, तो एनिमेशन वाला कोड बता देते हम, हमें तो पता लग गया कि लॉजिक हमारा नंबर ऑफ, हमें क्या करना है, simple number of vowels count करने हैं, बता दिए हमने। तो ए, ए तो एनिमेशन में कितने वॉवल्स हमने वो काउंट करने हैं, नीचे मैंने मार्क किया है, छोटी छोटी डैश लगाई है, ठीक है, अंडरलाइन किया हुआ है। ए मेरा हो गया एक, आगे नेक्स्ट क्या आई बन गया, उसके बाद नेक्स्ट फिर ए ए है, फिर उसके बाद आई है, फिर ओ है, कितने बन गए, प्लस किया फाइव बन गए, सिंपल आंसर आ गया हमारा।
ओके, हाँ, अब आप एक ये वाला केस भी देख लें, इसको बोलते हैं शिफ्टिंग। कभी कभी शिफ्टिंग भी हो जाती है हमारे। ये लिखा मैंने प्रॉफिट का कुछ कोड लिखा है two seven nine six six nine. अब इन्होंने कैसे निकाला आंसर, कौन सा लॉजिक लग रहा है वो समझिए आप। मैंने लिख दिया प्रॉफिट, एक वर्ड लिख दिया, इन सब की मैंने प्लेस वैल्यू की, सॉरी इन सभी लेटर्स की मैंने प्लेस वैल्यू लिख दी, पी की सिक्सटीन, आर की एटीन और ओ की फिफ्टीन, एफ की सिक्स, आई की नाइन, टी की ट्वेंटी। <clears throat> ठीक है, फिर क्या किया मैंने कि सबकी प्लेस वैल्यू को मैंने प्लस करवा दिया, प्लस करवा दिया जी, तो पी की कितनी बन गई six plus one seven, R की कितनी बन गई one plus eight that is equal to nine, O की कितनी बन गई one plus five that is equal to six, F की सिक्स है तो सिक्स ही रहेगी, आई की नाइन है नाइन ही रहेगी, टी की कितनी बन गई twenty, two plus zero two, ठीक है, यूनिट डिजिट में लेके आए, कितनी बन गई twenty, two plus zero two. Okay, अब मेरा कोड देखें, कोड तो मुझे इसमें गिवन था two seven nine six six nine, तो यहाँ पर क्या हो रहा है भाई, यहाँ पर इन्होंने कोई पैटर्न लगाया, पैटर्न क्या लगाया इन्होंने, शिफ्ट कर दिया। पी का जो मेरे आ रही थी ना वैल्यू नीचे, यहाँ पर सेवन आ रही थी, आर की नाइन आ रही थी, इन्होंने एक एक स्टेप आगे कर दिए, बस शिफ्ट कर दिए, पैटर्न लगा दिया। पी को मैंने एक स्टेप आगे आगे लिख दिया, सेवन लिख दिया, आर को मैंने एक स्टेप आगे लिख दिया, थर्ड प्लेस में लिख दिया, नाइन बन गया। ओ को मैंने एक स्टेप और आगे लिख दिया, सिक्स बन गया। देखिए आप, मैंने एरो लगाया हुआ है। एफ को मैंने एक स्टेप आगे कर दिया, सिक्स बन गया। तो आई को एक स्टेप आगे कर दिया, प्लेस वैल्यू को प्लस करके एक स्टेप आगे कर दिया फॉरवर्ड, आई को नाइन नाइन आगे एंड में लेके आगे में, टी को मैंने उठा के फर्स्ट में डाल दिया। ठीक है, जब मेरे स्टार्टिंग में से स्टार्टिंग में मेरे पी वाले लेटर्स सारे जितने भी लेटर्स थे एक एक स्टेप मैंने आगे फॉरवर्ड किया, तो मेरा एंड वाला कहाँ जाएगा, तो एंड वाले को उठा के मैं सामने लिख रही हूँ। ठीक है, ये क्या होती है शिफ्टिंग टेक्निक। इसमें क्या किया, सिंपल कुछ नहीं किया, इनके वर्ड्स जितने लेटर्स थे इनकी प्लेस वैल्यू को प्लस करके एक एक स्टेप मैंने आगे शिफ्ट करवा दिया। ठीक है, ऐसे भी पैटर्न आपको देखने को मिल सकता है। तो अभी तक मैं आपको यही समझा रही थी कि कितने कौन कौन से पैटर्न, कौन कौन सा लॉजिक हमको देखने को मिल सकता है, तो मैंने आपको इतना ही पढ़ाया है। तो इसके बेस के ऊपर जैसे जैसा हमारा सब्स्टिट्यूशन कोडिंग भी हो जाएगा ना, तो एंड में एक प्रैक्टिस सेट लेके आ जाऊँगी जिसमें मिक्स हो जाएंगे हमारे सारे mix letter coding plus number coding plus substitution coding, एक सेट लेके आ जाएंगे हम, उसमें हम दोबारा एक बार सॉल्व कर लेंगे जो भी हमारा डाउट होगा। आई होप इट इज़ अभी तक आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। I hope it is clear to everyone. कोई डाउट होता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। So that's all for today, thank you everyone.